एक जैन फकीर हुआ रिझाई। वह एक गाँव के रास्ते से गुजर रहा था, तभी एक आदमी पीछे से आया और उसे लकड़ी मारकर भाग गया। इस भागदौड़ में रिझाई को चोट पहुँचाने में उसके हाथ से लकड़ी छूट गई और ज़मीन पर नीचे गिर गई। रिझाई लकड़ी उठाकर पीछे दौड़ा कि मेरे भाई अपनी लकड़ी तो लेते जाओ। यह सब एक दुकान का मालिक देख रहा था। उसने ऐसी विचित्र बात ना देखी थी। दुकान के मालिक ने कहा, पागल हो गए हो? वह आदमी तुम्हें लकड़ी मार कर गया और तुम उसकी लकड़ी लौटाने की चिंता कर रहे हो। रिझाई ने कहा, एक दिन मैं एक वृक्ष के नीचे लेटा हुआ था। वृक्ष से एक शाखा तभी मेरे ऊपर गिर पड़ी। तब मैंने वृक्ष को कुछ भी नहीं कहा। आज इस आदमी के हाथ से लकड़ी मेरे ऊपर गिर पड़ी है। मैं इस आदमी को क्यों कुछ कहूँ? उस दुकानदार को रिझाई की बात समझ में आई, क्योंकि उसने तो बचपन से ही दुनिया को प्रतिशोध और प्रतिक्रिया की दृष्टि से देखा था। उसने कहा, रिझाई तुम पागल हो। वृक्ष से शाखा का गिरना और बात है, इस आदमी से लकड़ी तुम्हारे ऊपर गिरना वही बात नहीं है। रिझाई कहने लगा, मेरे लिए तो सदा एक सी बात ही रही है। और यह कहकर रिझाई एक दूसरी घटना सुनाने लगे। एक बार मैं नाव खे रहा था, एक खाली नाव आकर मेरी नाव से टकरा गई। मैंने कुछ भी नहीं कहा। रिझाई ने अपनी कहानी आगे बढ़ाई। एक बार ऐसा हुआ कि मैं किसी और के साथ नाव में बैठा था और एक नाव जिसमें कोई आदमी सवार था और चलाता था आकर टकरा गई। तो वह जो आदमी मेरी नाव चला रहा था वह दूसरे नाव वाले को गालियाँ बकने लगा। मैंने उससे कहा, अगर नाव खाली होती तब तुम गाली बकते क्या? तो उस आदमी ने कहा, खाली नाव को क्यों गाली बकता? रिजाई ने कहा, गौर से देखो, नाव भी एक हिस्सा है इस विराट की लीला का। वह आदमी जो बैठा है वह भी एक हिस्सा है। नाव को माफ़ कर देते हो, आदमी पर इतना कठोर क्यों? शायद वह दुकानदार फिर भी नहीं समझा होगा, क्योंकि समझने के लिए बुद्ध हो जाना पड़ता है जो अंगुलीमाल तक को माफ़ कर दे। हम में से कोई भी नहीं समझ पाता कि माफ़ करना होता नहीं है, यह तो अंदर से आता है और एक बार घटित हो जाता है तो आप किसी पर दोष लगाते ही नहीं, बस माफ़ करते हैं, क्योंकि रिंजाई कहता है कि सब उस विराट की लीला है, सब उस विराट का हिस्सा है।